आद आप मैं हूँ खेर लेकर आई हूँ बीबियन चैनल का बिलकुल नया प्रोग्राम सितारों की आप बीती सबसे पहले आपको बता दूँ के इस प्रोग्राम में हम वालीवूट की हर बड़ी हस्ती की कम्प्लीट बायोग्राफी देंगे हम बताएंगे उनकी जिन्दगी की मुक्कमल दास्तान तो आईए शुरू करते हैं प्रोग्राम वालीवूट बायोग्राफी या सितारों की आप बीती बॉलीवूट फिल्म इंदस्ट्री की हिस्ट्री को अगर हम खंगा लेंगे तो हमें एक सन्ने बहुत ही खास नजर आता है वो है कपूर जिसने बॉलीवूट पर पिछले सत्त सालों से राच किया है आज हम वालीवूट बायोग्राफी में सबसे पहले जिस अभी नेता एक्टर के बारे में बात करेंगी उनका नाम भी है राच उन्होंने भी लाखों लोगों की दिलों पर राच किया है जी हाँ बात कर रहे हैं राच कपूर की हिंदुस्तार के नाम वा रेक्टर और डारेक्टर राच कपूर जिनका चर्म 14 दिसंबर 1924 को पेशावर में हुआ फिल्मों में क्लैब बॉय के तौर पर अपनी फिल्मी जिन्दगी का आगास करने वाले राच कपूर ने ना सिर्फ अपने पिता यानि वालिद पृत्वी राच कपूर की विरासत के दबाओं में अपना तकलीखी सफर यानि क्रियेटिव जर्नी तै की बलकि इसमें अपन करके वो चार दहाईयों तक यानि 40 सालों तक फिल्म के उपक पर पतोर एक्टर और डारेक्टर राच करते रहें भारत के अलावा रश्या और मिडल इस तक देखे जाने वाला ये फनकार हलांकि मैट्रिक के इम्तिहान में पेल हो गया था लेकिन आज भारत की युनिवर्स ये तो था राजकपूर का शॉर्ट इंट्रोडेक्शन अब आये देखते हैं कि कैसे उन्होंने अपने काम्या फिल्मी सफर की शुरुआत की क्या-क्या उतार चड़ाओ उनके इस सफर में आए राजकपूर ने अपने फिल्मी सफर के शुरुआत डारेक्टर केदार शर्मा के असिस्टन्ट के तौर पर की और फिर सन 1947 यानि 1947 में बनने वाली इनहीं की फिल्म नील कमल में वो हीरो के तौर पर सक्रीण पर नमदार हुए इस फिल्म में उनके हीरोईन मद बाला थी मद बाला भी पहली दफ़ा हीरोईन के तौर पर सक्रीण पर आए थी राजकपूर ने पहली दफ़ा अपने फिल्म आग को खुद डारेक्ट किया जो 1918 यानि 1948 में बनाई गई एक साल बाद बने वाली उनकी अगली फिल्म पर साथ को शायकीन ने बेहत पसंद किया इस फिल्म में उन्होंने नर्गिस के साथ काम किया इस फिल्म के बाद तो जैसे काम्याबी के दर्वाजे राच कपूर पर खुलते ही चले गए और उनकी एक स्पेशल टीम बनती चली गए। कहते हैं स्टोरी और डायलॉग खुआजा एहमद अबबास, म्यूजीशियन शंकर जैकेशंग, सौंग के राइटर हसरत जैपूरी और शलेंदरा वहीं सिंगर मुकेश और लता मंगेशकर के बगैर उनकी फिल्मे मुकमल ही नहीं होती थी। लेकिन इन तमाम फिल्मों में राज कपूर के अलावा में कैरेक्टर हिरोईन नर्गिस का था। राज कपूर का नर्गिस के साथ कामिया फिल्में देने का सिलसला जारी था। लेकिन ऐसे में ये आन स्क्रीन जोड़ी को लेकर कई अफाएं गर्दिश करने लगी और फिर दोनों की जिन्दगी कहीं न कहीं इससे मुतासिर हुई और उनकी जिन्दगी में उतार परमस्करे से फिल्म बरसाथ से राज कपूर की जिन्दगी में एक और शुरुआत भी हुई उनकी नर्गिस के साथ एक कामियाब स्क्रीन जोड़ी बनी और इसी दोरार राज कपूर नर्गिस के काफी करीब आ गये जिसकी वचह से दोनों ही यानि नर्गिस और राज ना करना पड़ा क्यूंकि राज कपूर पहले से ही क्रिशना कपूर के साथ शादी के बंधन में बंद चुके थे और ये तनाव कुछ इसकदर बढ़ गया कि राज कपूर के कहने पर नर्गिस ने के आसिफ की ब्लॉक बस्टर फिल्म मुगले आजम में अनार कली के रोल से इंकार कर दिया था एक ऐसे वक जब नर्गिस और राज कपूर हिट पर हिट फिल्म दे रहे थे इन्ही दिनों मश्रिक बंगाल से आई हुए कैमरा मैन राधो करमाकर ने आर के प्रोडक्शन्स में काम शिरू किया और तब ही उनके हाथ लगा के अबास की महबूब खान के ये लिखी के फिल्म आवारा की स्क्रिप्ट फिल्म आवारा बहुत बड़ी हिट साबित हुई और इस फिल्म ने राज कपूर को चार्ली चैपलिन से मुमासिलत रखती हुई एक नई परस्नाल्टी बनाती घरबार नहीं संसार नहीं मुझे से किसी को फ्यार नहीं इसी नीच को राज कपूर ने शिरी 420 और जिस देश में गंगा बहती है जैसी फिल्मों के लिए इस्तिमाल किया इसी दوران इनकी तीन और फिल्में रिलीज हुई थी पूट पालेश अब दिल्ली दूर नहीं और जाकते रहो तीनों फिल्में ज्यादा काम्याबी हासल नहीं कर पाएं अब दिल्ली दूर नहीं उनके केरियर की सबसे नाकाम फिल्म साबित हुई थी नाकामी के इस छोटे दोर के बारे में ये बाद भी काबल जिक्र है कि इसी दोर में नर्गिस और राजकपूर अलाहता हो गए थे और नर्गिस ने सुनील दत के साथ शादी कर ली कहते हैं कि नर्गिस के शादी के बाद हर गुजरता हुआ दिन राज कपूर के लिए काफी मुश्किल भरा रहता था लेकिन राज कपूर के मुश्किल भरे दिन खतम हुए एक फिल्म के सार जिसका नाम था जिस देश में गंगा भैती है इस फिल्म में उन्होंने सौत इंडिया की एक मशूर अदाकारा पदमेनी को हीरोईन दिया राज कपूर ने अपने फिल्म इस सफर को आगे पढ़ाते हुए अपनी अगली फिल्म बनाई जिसका नाम था संगा इस फिल्म में राज कपूर ने साउत की एक्ट्रेस वैजन्ती माला को कास्ट किया ये फिल्म अंदास से काफी मिलती जुदी थी और बाक्स आफिस पर बड़ी हिट रही लेकिन इस फिल्म के लिए पहले हीरो का राजेंदर कुमार की जगा रोल दिलिप कुमार को आफर किया गया था लेकिन दिलिप कुमार ने ये आफर खुबूल नहीं किया अगर दिलिब कुमार ने या उफर तसलीम कर लिया होता तो शायद संगम एक उतनी ही बड़ी और यादगार फिल्म साबित होती जितनी के अंदास लेकिन दिलिब कुमार का फैसला शायद गलत न था क्योंके संगम में वो राज कपूर के साथ परदे पर नजर तो आते मगर कैसे ये तो बहसियत डारेक्टर खुद राज कपूर के ही हाथ में था वैसे भी दिलिब कुमार को जो भी साबित करना था वो फिल्म अंदास में साबित कर चुके थे जिस देश में गंगा बहती है और संगम की शूटिंग के तौरा राज कपूर का नाम उनकी हेरोएनों से फिर जोड़ा किया और बात यहां तक पहुँची कि इन फिल्मों के मुकमल होते ही बदमिनी और वैजनती माला की उनके घरवालों ने शादी करा दिए राज कपूर का नाम लिया जाए और फिल्म मेरा नाम जोकर का जिकर ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता छे साल तक बनने वाली अपनी पसंदिदा फिल्म मेरा नाम जोकर के फ्लाप होने पर राज कपूर बहुत ही दिलबरदाश्ता रहे लेकिन उन्होंने इस तकलीबदा नाकामी की राख से उठकर फिर कामियाँ फिल्मे बनाना शुरू की राज कपूर जी पर दो बड़े सद्में गुसरे लेकिन वो अपनी तवई कुछ दिरी और मेरा नाम जोकर जैसे अन्दाज से उन्हें सहार कर आगे पढ़ते गए दुनिया पर तरजिह देते हुए घर की हो गई और दूसरा उनकी छे सालों में मुकमल होने वाली फिल्म मेरा नाम जोकर का बुरी तरह से प्लॉप होना था कहते हैं फिल्म मेरा नाम जोकर राज कपूर की अपनी जिन्दगी के वाकियाद पर मुबनी फिल्म थे फिल्म का मेन क्यारेक्टर एक जोकर है जो दुनिया को अपने आशों छुपा कर हसाने की कोशिश करता है राज कपूर ने मेरा नाम जोकर के बाद मगबूल अधाकारा टिंपल कपाडिया को अपनी फिल्म बॉबी के जर्ये फिल्म इंडस्ट्री में चांस दिया फिर जीना दमान की सत्यम शिवम सुनतरव और दिव्याराना की राम तेरी गंगा मैली जैसी फिल्मे बनाई इसमें कोई शक नहीं कि इन फिल्मों की हेरोΐने हालाथ की शिकार और्तों के किरदार में परदे पर नजर आए लेकिन इन फिल्मों पर हेरोईनों की एक्सपोजिंग सीन या बदन की नुमाईश का इल्जाम भी लगता रहा फिल्म हिना राज कपूर की आखरी फिल्म थे लेकिन इसका जिम्मा वो अपने बड़े बेटे रंधीर कपूर को सौप चुके थे वैसे भी जेबाब अख्तियार के साथ बनाई गई आर के प्रोड़क्शन्स की इस फिल्म से उमीद कम ही थे लेकिन इस फिल्म को भी शाकीन ने काफी पसंद किया राज कपूर का दौर जो दिलिप कुमार की ट्रैज़डी आक्टिंग के साय में घिरा रहा उसमें राज कपूर हकीकतर एक जोकर ही की तरहा लोगों के लिए मुस्कुराहटे तखलीख करते थे दो मैं 1988 की राज राज कपूर हिंदुस्तानी फिल्मों में अपनी गिरांग गद्र किद्मात के लिए दादा साहब फाल के एवार्ड लेने के लिए आए लेकिन उस वक्त वो दम्मे के अचानक दौरे के सबब स्टेज पर ना आ सके इस एवार्ड के मिलने से ठीक एक महिने बाद यानि दो जून 1988 यानि 1988 को वो दिल का दौरा पढ़ने से अपने खालिक हकीकी से जामिले राजकपूर ने कहा था कि लोग डायरी लिखते हैं मैं फिल्मे बनाता हूँ मेरी जिन्दगी इन फिल्मों का हिस्सा है जहां हर वाखया हर रंग की चमक माजी की याद में महफूस हो जाती है और ये सच भी है कि आज भी राजकपूर लाखों लोगों के दिलों में जिन्दा है वक्त हुआ है प्रोग्राम सितारों की आप बीटी में आपसे वीदा लेने का तो यूटूब पर बीबियन चैनल को सब्सक्राइब करना हर गिस भी न भोलें तो चलिए मिलते हैं अगले प्रोग्राम में तब तक के लिए आपकी होस्ट खैर को इजाज़त दीजिए देखते रहे बीबियन चैनल